सो, आज हम देखने वाले हैं कि BlackArch OS का इंस्टॉलेशन हमारे VMware workstation के अंदर, तो क्या-क्या कॉन्फ़िगरेशंस और क्या-क्या सेटिंग्स की हमको ज़रूरत पड़ने वाली है हम देखेंगे इस वीडियो के अंदर। और अगर आप चैनल पर नए हो तो please like share and subscribe. So यहाँ पर आपको गूगल पर आ जाना है, यहाँ पर लिखना है BlackArch, उसके बाद में आपको फर्स्ट लिंक पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में आप देख सकते हो कुछ आपको ऐसा इंटरफेस दिखेगा यहाँ पर। ओके, आपको चले जाना है डाउनलोड पर। ओके, यहाँ पर यहाँ पर आप देखोगे कि आपको यहाँ पर दिख रहा है BlackArch Linux 64 bit slim ISO, इस पर आपको क्लिक करना है। जिसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर डाउनलोड होने लग जाएगी। आप चाहो तो आप टोरेंट में ही निकाल सकते हो, टोरेंट फाइल भी निकाल सकते हो। यहाँ पर आप, आपको मैं दिखा देता हूँ, ये डाउनलोड होने यहाँ पर लग गई है आईएसओ फाइल। ओके, तो अब हम करेंगे यहाँ पर हमारी सेटिंग। अच्छा, एक चीज़ और आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, यहाँ पर ये गाइड है। अगर आपको मालूम नहीं है BlackArch कैसे काम करता है, क्या क्या यानी कि इसके फीचर्स वगैरह है, तो आप इसमें जाके देख सकते हो। तो यहाँ पर इसकी एक गाइड है जिसमें आपको हर एक टूल के बारे में एकदम प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दे रखी है, आप देख सकते हो जो जो भी यहाँ पर सब चीज़ें हैं टूल से। तो यहाँ पर हमारी VMware workstation machine को हम ओपन कर लेंगे। सिंपली यहाँ पर ये ओपन हो चुकी है। यहाँ पर हम क्रिएट करेंगे हमारी मशीन को। ओके, तो हमारी मशीन को हम क्रिएट करेंगे यहाँ पर और नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पर जो हमारी आईएसओ है जो डाउनलोड हो चुकी है उसको हम यहाँ पर ब्राउज से सिलेक्ट कर लेंगे यहाँ पर। ओके, और ओपन कर लेंगे। उसके बाद में नेक्स्ट करेंगे। हम यहाँ पर linux का जो वर्जन है कर देंगे हम डेबियन। ओके, तो डेबियन ऊपर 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 ये रहा। तो डेबियन का हमने ले लिया है twelve X point twelve point X sixty four bit. Okay, तो यहाँ पर हम हमारी मशीन का नाम लिख देंगे BlackArch. ओके, जो हमारी मशीन है हमने उसका नाम पे नाम लिख दिया है और नेक्स्ट कर दिया है। बाय डिफ़ॉल्ट रहने देंगे OS। Okay, by default रहने देंगे, नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पर चार जी बी दे देंगे हम रैम। उसके बाद में नेक्स्ट कर देंगे और यूज़ ब्रिज कनेक्शन नेक्स्ट कर देंगे, नेक्स्ट कर देंगे, नेक्स्ट कर देंगे। सिंपली यहाँ पर हम हमारे जो मैक्सिमम डिस्क साइज है वो पचास जी बी का ले लेंगे हम। ओके, तो पचास जी बी का मैंने यहाँ पर ले लिया हैगा। नेक्स्ट कर देंगे, नेक्स्ट कर देंगे, फिनिश कर देंगे। तो यहाँ पर आप देखोगे हमारी जो मशीन है वो क्रिएट हो चुकी है। एडिट में जाएंगे हम एक बार और यहाँ पर हम प्रोसेसर के ऊपर आएंगे और यहाँ पर वर्चुअलाइज इंटेल और जो भी हमारा ग्राफिक कार्ड उसको अनेबल करके सेव कर देंगे। यहाँ पर आप थ्री डी ग्राफिक्स अगर आपको करना है तो आप ले सकते हो। तो मेरे पास में है यहाँ पे ग्राफिक्स, तो मैं टू जी बी यहाँ पे सिलेक्ट कर लूँगा। स्टेज भी आप कर सकते हो, मैं नहीं कर रहा हूँ। ओके कर दिया। अब मशीन को हम ऑन करेंगे। हमारी मशीन यहाँ पर ऑन हो चुकी है। अब ये बूट होगा।
तो बूट होने में मिनिमम फाइव मिनट ले सकता है ये। तो यहाँ पर इसको आपको हिट इंटर कर देना है सिंपली। ओके, तो ये पूरा बूट होगा, फाइव मिनट अप्रोक्स लग सकते हैं इसको। यहाँ पर ये बूट हो चुका है हमारे पास में, मैंने फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है। यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना है BlackArch. ओके, अगर आप कुछ और पासवर्ड डालोगे तो ये खुलेगा नहीं। ओके, मैं आपको बता देता हूँ, BlackArch आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा पासवर्ड, आपको यही टाइप करना है। तो यहाँ पर ये ओपन हो चुका है। ओके, तो यहाँ पर आपको साइड में दिख रहा है इंस्टॉलेशन, ये देखो मेन्यू, ये पूरा मेन्यू हैगा इसका। ओके, यहाँ पर आपको दिखेगा ये इंस्टॉलेशन, क्लिक कर दिया मैंने। यहाँ पर वही पासवर्ड डालना है BlackArch. ओके, तो यहाँ पर मैंने इसको फिल कर दिया हैगा और ऑथेंटिकेट करूँगा मैं इसको यहाँ पर। तो यहाँ पर मेरे पास पास में कुछ ऐसा इंटरफेस आ गया है। ओके, हम करेंगे इसको नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, यहाँ पर हम इरिस डिस्क करेंगे। ओके, नेक्स्ट, यहाँ पर हमारे जो यूज़र नेम है, यानी कि यूज़र जो हमारा होगा एडमिन, उसका नाम लिखेंगे। आप आपका कोई सा भी नाम ले सकते हो। यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाएंगे हम हमारा। ओके, तो यहाँ पर मैंने बना लिया है। उसके बाद में ये सबको अगर आपको टिक करना तो कर सकते हो, मैं तो नहीं कर रहा हूँ। यहाँ पर वही पासवर्ड मैं वापस रिटर्न डाल दूंगा जो मैंने ऊपर बनाया था। ओके, और मैं इसको नेक्स्ट कर दूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हो ये हो गया रेडी इंस्टॉलेशन के लिए। अब इसको मिनिमम पैंतालीस मिनट अप्रोक्स लग सकते हैं। ओके, और डिपेंड करता है आपके सिस्टम के ऊपर। ये मैंने फास्ट फॉरवर्ड कर दिया था। अगर रिस्टार्ट पर क्लिक ना हो, यानी कि टिक ना हो तो टिक कर ले और डन कर दे। तो आप देखोगे यहाँ पर ये रिबूट हो चुका है। अब मैं इसको वापस से रिबूट कर दिया है, तो अब देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पर मैंने मेरा जो पासवर्ड बनाया था वो वाले ही पासवर्ड मैंने यहाँ पे फिल कर दिया हैगा। और आप देख सकते हो यहाँ पर ये बिल्कुल प्रॉपर तरीके से चालू हो चुका और बढ़िया काम कर रहा है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो please like share and subscribe. और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ यार शेयर करो। Thank you.